हालो बड़ीज ग्यान बाबा स्रीज में आप सभी का स्वागत है आज हम बाबा के फंडा में बात करेंगे बाइयो मॉलीक्यूल का एक बहुत ही इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट जब बायो मॉलीक्यूल पढ़ते हैं तो वहाँ पर केमिकल एनालिसिस के बारे में बात होती है chemical analysis chemical analysis जब हम करते हैं तो उसमें हमें carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur, calcium, silicon, magnesium और sodium ये nine elements हमें वहाँ पर दिये गए chemical analysis में जहाँ पर trichloroacetic acid का यूज करते हैं अब ये nine elements जो दिये गए इन में से कुछ element human body के अंदर ज्यादा है as compared to the earth crust and few elements are more in earth crust as compared to the human body तो अब ये कैसे याद कर पाएंगे तो इसका बहुत अच्छा सा formula मैंने बनाए है ठीक, भंड़ा देखो बाबागा हम बात करेंगे उन element के बारे में जो human body में ठीक है, human body में जो ज्यादा है as compared to the earth crust अर्थ crust तो human body में कौन से element ज्यादा है? human body में कौन से element ज्यादा है? कौन से element ज्यादा है? ये पूछा जाएगा आपसे exam में तो कौन से element ज्यादा है? ये ही सवाल है और ये ही जवाब ही देखो कौन से? कौन मतलब carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen और S for the sulfur क्या समझे? तो human body में कौन से element ज्यादा है? अरे सवाल नहीं है जवाब है ये human body में कौन से element ज्यादा है? कौन मतलब carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen और S4 Sulfur कैसे लगा बाबाजी का फंडा कमें सेक्षन बताईगा मैं हूँ डॉक्टर हर्योम कंखवार और मैं आपके लिए ऐसे फंडे लाता रहूँगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे अगली वीडियो में बाबाजी का नया फंडा आएगा चैनल